मैं एक अंतरिक्ष सूट में एक समय यात्री हूँ, जो अलगलग समय के स्थानों और ब्रहमांडों के माध्यम से यात्रा करता है, डॉट मुझे एक और समानांतर ब्रहमांड में एक बहुत ही प्रेरित कच्छुआ मिलना याद आया, उनका सपना पूरे ब्रहमांड में उढ लेकिन वह समझता है कि वह बाज की तरह उढ़ने के लिए स्वतंत्र नहीं है, यह प्रेरित कच्छुआ बहुत द्रिड है, वह सोचता है कि वह यह कर सकता है, उसके पास साहस और द्रिडता है, मैं जानता हूँ कि जब तक कोई उसका मार्ग दर्शन करेगा, वह सफल होग इसलिए मैंने कच्छुए को स्पैसूट बनाने और उसे पहनने में मदद की, मैं उसे ले गया और सीधे ब्रहमांड में उड़ गया उची उड़ान के बारे में कच्छुआ जो महसूस करता है वह भय नहीं है, बल्कि उत्सा और उल्लास है स्पैसूट पहनने के बाद कच्छुआ उड़ना सीखने लगा पक्षियों के अपने दैनिक अवलोकन से उन्होंने दिशा और गती को नियंत्रित करना सीखा तब से कच्छुआ अब ऐसा जानवर नहीं रहा जो केवल जमीन पर रहिं सकता है वह आकाश में उर सकता है जो उसकी क्षमता और द्रिड संकल को साबित करता है यह घटना मुझे हमेशा याद दिलाती है कि मुझे अपने सपनों और लक्षों को आसानी से नहीं चोडना चाहिए और अपनी जाती शरीर या अन्य सीमाओं के कारण अपने आधर्शों को नहीं चोडना चाहिए इसके बजाए मुझे कठिनाईयों पर काबू पाना चाहिए, आत्मविश्वास और ग्रिणता बनाए रखनी चाहिए, सीखना और बढ़ना जारी रखना चाहिए, जब आवशक हो तो दूसरों से सहायता और मार्गदर्शन प्राप करना चाहिए, और उनके सुझावों और आलोचनाओं को स्वीकार करने के लिए तयार रहना चाहिए, दूसरों के साथ सहयोग करना और सीखना चाहिए, और अन्थ में अपने सपनों को साकार करना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि सीखना एक सतत प्रत्रिया है, कोई फर्क नहीं पढ़ता कि हम क्या लक्ष चुनते हैं, हमें बदलती परिस्थितियों और चनौतियों के अनुकूल होने के लिए लगातार सीखने और बढ़ने की जरूरत है, देखने के लिए धन्यवाद, मैं अंतरिक्ष सूत में एक समाई यात्री हूँ, उम्मीद है कि अगली कहानी में आप से मुलाकात होगी,